नमस्ते विद्यार्थी मित्रों, कक्षा बार विषय हिंदी और आज की हमारी काव्य है उन्नीस, जिनका नाम है कैलेंडर। कैलेंडर का हिंदी अर्थ हम देखें तो दिनदर्शिका या तो तिथि पत्रक है, जिनसे हम दिनांक, तिथि या तो कोई भी शुभ मुहूर्त वगैरह देखते हैं, उन्हें कहते हैं कैलेंडर। तो इस काव्य का साहित्य प्रकार है कविता और इनके कवि है सूरज बड़जात्या जी। तो काव्य की समझौती से पहले इनके जो कवि है उनका थोड़ा हम परिचय देखेंगे। तो यहाँ पर उनकी जन्मसाल लिखी हुई है। तो हिंदी दलित साहित्य के बहुत चर्चित कहानीकार है सूरज बड़जात्या जी, जिनका जन्म पूर्वी दिल्ली के सीलमपुर में हुआ था। तो उन्होंने बारहवीं तक की शिक्षा नांगलोई में पाई है। उच्च शिक्षा दिल्ली विश्वविद्यालय से पूर्ण की है। तो वर्तमान में वे दयालबाग एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में यानी यूनिवर्सिटी में सहायक प्राध्यापक के रूप में कार्य कर रहे हैं। सन उन्नीस सौ सत्तानवे से वे कविता लेखन भी कर रहे हैं। राष्ट्रीय दैनिक समाचार पत्रों, पत्र पत्रिकाओं में उनकी समीक्षा, कहानियाँ, कविताएँ, लेख आदि प्रकाशित होते रहते हैं। तो इसके अतिरिक्त संघर्ष, युद्धरत आम आदमी, दलित अस्मिता आदि पत्रिकाओं का उन्होंने संपादन कार्य भी किया हुआ है। तो सूरज बड़जात्या एक मूल रूप से दलित साहित्यकार है। यदि एक मार्क्स के प्रश्न में पूछा जाए, इनके लिए आपको इस वाक्य को नोट करना जरूरी है। वे एक मूल रूप से दलित साहित्यकार है। तो उनके कहानी संग्रह है कामरेड का बक्सा, उनका कई भाषाओं में अनुवाद भी हुआ है। तो उनकी मुख्य कृतियां हैं दलित साहित्य पक्ष प्रतिपक्ष, दलित साहित्य का सौंदर्य शास्त्र, बाबू मंगूराम, उनकी यह रचनाएं हैं। तो उनकी रचनाओं में मुख्य रूप से हम देखें तो आदिवासी महिला, दलित महिला, किन्नर समुदाय और अल्पसंख्यक अल्पसंख्यकों से जुड़ी समस्याओं का वर्णन उनकी रचनाओं में हमें प्राप्त होता है। तो उनकी इस काव्य की बात करें कैलेंडर, इनका शीर्षक कैलेंडर क्यों है, तो उनको हम देखें तो यहाँ पर कवि ने यंत्रवत जीवन मनुष्य को नीरस बना देता है उनकी बात की है। मनुष्य का जीवन यंत्रवत बन जाए तो वे उन्हें नीरस लगने लगता है। प्रस्तुत कविता में एक ही प्रकार की दिनचर्या से त्रस्त नौकरी पेशा व्यक्ति के जीवन में व्याप्त नीरसता का वर्णन उन्होंने यहाँ पर किया है। कैलेंडर की भांति रोज अपने आप को बदलने वाले कवि के जीवन में कोई नयापन, कोई नई चेतना नहीं है, पर फिर भी वे उसकी उम्मीद भी नहीं छोड़ते हैं। यहाँ पर हम देखें तो कवि ने एक ऐसे नौकरी पेशा व्यक्ति के जीवन की बात बताई है कि हर रोज की एक प्रकार की एक विध की एक विध का जो जीवन है, जीते जीते उन्हें अपना जीवन यंत्रवत लगने लगता है।
परंतु व्यक्ति को अपने जीवन में नई उम्मीद नहीं छोड़नी चाहिए, इस बात को उन्होंने समझाया है। तो काव्य की शुरुआत करते हैं। तो काव्य की शुरुआत में जो भी कठिन शब्द है सबसे पहले उनको देखते जाए, क्योंकि यहाँ कहीं ऐसे विलोम शब्द है, पर्यायवाची है, शब्द समूह है। तो घर शब्द है, उनका अर्थ होता है निवास, दफ्तर यानी कार्यालय, ऑफिस, कैलेंडर यानी उनका अर्थ आप जानते हैं दिनदर्शिका, दिनचर्या यानी दिन भर करने की जो क्रिया होती है उन्हें कहते हैं दिनचर्या। यह हमारा शब्द समूह के लिए भी एक शब्द है। याद यानी स्मृति, स्मरण। यहाँ कवि कहते हैं कि घर और दफ्तर में कैलेंडर टंगा है, उसे देखकर मुझे रोज की दिनचर्या याद आती है। रोज घर से निकलकर ऑफिस जाता हूँ और ऑफिस से फिर वापस घर। यहाँ हम देखें तो हमारा एक मार्क्स का प्रश्न भी है कि घर और ऑफिस में या तो दफ्तर में क्या टंगा है, तो घर और ऑफिस में क्या टंगा है, कैलेंडर टंगा है। शुरुआत में नीरसता से त्रस्त कवि कहते हैं कि घर और दफ्तर दोनों ही जगह कैलेंडर लटक रहे हैं। उसे देखकर कवि को अपनी दिनचर्या यानी अपने दिन भर के कार्यों की याद आती है। कवि के जीवन में व्याप्त नीरसता की वजह से वे कहते हैं कि उनके एक ही प्रकार की जिंदगी या दिनचर्या के बारे में बताते हुए उन्होंने कहा है कि मैं रोज़ घर से ऑफिस जाता हूँ और ऑफिस से निकलकर फिर वापस घर आ जाता हूँ। यंत्र या मशीन की तरह कवि रोज़ दिन उगते ही ऑफिस और ऑफिस से घर आते जाते रहते हैं। उसके अलावा उनके जीवन में कोई नयापन नहीं है। कहीं नई जगह पर जाना, किसी से बात करना, कुछ भी नया कार्य करना, कुछ भी नई बात नहीं है। ऐसे में एक ही प्रकार की ज़िंदगी जीते जीते कवि और कवि जैसे सैकड़ों ऐसे लोग हैं, उनको अपना जीवन नीरस लगने लगता है, या तो उन्हें अपना जीवन एक प्रकार का मशीन या तो यांत्रिक लगने लगता है। उनकी बात वे करते हैं। तो आगे हम देखें कि वे कहते हैं कि दिन महीना बदल जाता है और बदलता जाता है कैलेंडर का पन्ना। मैं भी कैलेंडर के पन्ने की तरह रोज़ बदलता हूँ, पर कुछ भी नया नहीं है। यहाँ कुछ कठिन शब्द को देखते हुए आगे बढ़े तो दिन का अर्थ होता है दिवस और उनका विलोम अर्थ होता है रात्रि, महीना यानी माह, पन्ना यानी पृष्ठ, पेज और नया यानी नवीन। तो आगे हम देखें तो कवि कहते हैं कि आगे अपने जीवन में वे कहते हैं नीरस जीवन का वर्णन करते हुए उन्होंने कहा है कि उनका जीवन यांत्रिक बन गया है। दिन पर दिन और महीने पर महीने गुजर जाते हैं और दिन महीना बदलने के साथ कैलेंडर का पन्ना भी बदल जाता है। कवि कहते हैं कि कैलेंडर के पेज की तरह मैं भी रोज़ बदल जाता हूँ, इसी उम्मीद में कि रोज़ नया सवेरा होगा, नया सवेरा कुछ न कुछ नयापन लाएगा। इसी आशा में कवि अपने को बदलते हैं। तो इस प्रकार जिंदगी से निराश कवि आगे लिखते हैं कि पर कुछ भी नया नहीं है। उसी पुराने एहसास के साथ रोज दिन छिपने पर मैं सुबह की आस में इंतजार करता हूँ, पर क्या करूँ। यहाँ हम देखें तो हमारा दो मार्क्स का एक प्रश्न भी बनता है कि कवि रोज किसे बदलता है, या तो हम देखें कि कवि अपने जीवन में नएपन का एहसास क्यों उन्हें नहीं लगता है, या तो कवि दिन छिपने पर किसका इंतजार करते हैं। तो हम देखें तो वे कहते हैं कि इंतजार यानी प्रतीक्षा, एहसास यानी अनुभव। कठिन शब्द को हम देखें तो उन्होंने कहा पर कुछ भी नया नहीं है, नया यानी कुछ नवीन, एहसास यानी अनुभव, पुराने यानी प्राचीन और उनका विलोम शब्द हम देखें तो अर्वाचीन। दिन का अर्थ आप जानते हैं दिवस, सुबह यानी सवेरा, आस यानी कोई भी किसी भी प्रकार की उम्मीद, इंतजार यानी प्रतीक्षा करना या तो राह देखना। तो आशावादी कवि अपने जीवन में नई आस एवं नई जीवन की उम्मीद लिए दिन काट रहे हैं। कवि कहते हैं कि उनके जीवन में कुछ नया नहीं है। अपने पुराने एहसास के साथ रोज दिन छिपने पर यानी सूर्यास्त होने पर रोज एक नई सुबह की आशा या उम्मीद में नएपन का इंतजार करते रहते हैं और अपना जीवन जी रहे हैं। और हम देखें तो कवि के आशावादी स्वर का परिचय देते हुए अंतिम पद अंतिम पद में वे कहते हैं, क्या कहते हैं कि पर क्या करूं, सूर्योदय के साथ फिर वही काम और फिर से इंतजार तुम्हारा, यह जानते हुए कि सुबह की रोशनी की तरह तुम कभी भी नहीं आओगे सूखे बरगद को हरीतिमा देने। यहाँ कठिन शब्द हम देखें तो सूर्योदय यानी सूर्य का उदय होना, रोशनी यानी उजाला, सूखे यानी सूखा और बरगद यानी वटवृक्ष, हरितिमा यानी हरियाली। तो यह शब्द समूह के लिए एक शब्द भी है। पेड़ पौधे और घास के हरी जमीन का जो नज़ारा दिखाई देता है उन्हें कहते हैं हरियाली। तो यहाँ हम देखें कवि कहते हैं अपनी व्यवस्था या मजबूरी को बताते हैं कि मैं क्या करूं, हर नीरसता से छूटने का बचने का कोई रास्ता ही नहीं है। पैसे की अहमियत और पारिवारिक जिम्मेदारियां निभाने के लिए उन्हें रोज कार्यालय तो जाना ही पड़ेगा, रोज कार्य करना ही पड़ेगा। अपने जीवन निर्वाह के लिए उन्हें इस शहर की भागदौड़ भरी जिंदगी में अपने आप को खपाना ही है। सूर्योदय के साथ उन्हें फिर कार्य शुरू करना है, फिर उन्हें ऑफिस जाना पड़ेगा। इस प्रकार उन्हें अपना जीवन यांत्रिक और नीरस सा लगता है। कवि यह अच्छी तरह समझते हैं कि जिस तरह बरगद के सूखे पेड़ का फिर से हरा भरा होना जिस प्रकार असंभव होता है, ठीक उसी तरह ही कवि को अपने सूखे पेड़ की तरह अपने जीवन में कोई नई चेतना का प्रभाव नहीं दिख रहा है। फिर भी नया दिन उगने पर कवि अपने जीवन में नएपन के आने का या बदलाव आने की आशाएं रखते हैं।
कवि अपने उदास जीवन दिन पर दिन गुजार रहे हैं। वे जानते हैं कि इस क्रम में कुछ नयापन नहीं आएगा, फिर भी वे कुछ उम्मीद के सहारे आगे बढ़ रहे हैं। तो बच्चों, यहाँ हमने देखा कि कवि एक ऐसे व्यक्ति की बात करते हैं कि जो उन्हें अपना जीवन हर रोज़ एक विध प्रकार का जो जीवन जीते जीते उन्हें अपना जीवन यांत्रिक सा लगने लगता है। फिर भी मनुष्य को अपने जीवन में उम्मीद नहीं खोना है और एक नई उम्मीद के साथ, नई सवेरे के साथ आगे बढ़ना है। हमें हमारे जीवन में हर दिन नई उम्मीद रखनी है कि नहीं, आने वाला कल हमारे जीवन में कुछ न कुछ नया लाएगा। इस प्रकार कवि भी अपने जीवन में एक नई उम्मीद की राह देख रहे हैं, जिनको उन्होंने अपने इस काव्य के माध्यम से बताया है कि किस प्रकार उन्हें अपना जीवन नीरस या तो यांत्रिक लग रहा है, उनका, उनकी जो वजह है या तो उनका कारण क्या है। तो कवि को नए शहर में भागदौड़ भरी ज़िंदगी में कमाने की ज़िम्मेदारी की हर प्रकार की समस्याओं का सामना करते करते या तो इस प्रकार का एक भी जीवन जीते जीते उन्हें अपना जीवन यांत्रिक ज़रूर लगता है, फिर भी वे अपने जीवन में नई उम्मीद की राह देखते हैं। पूरी काव्य को हमने देखा है तो बच्चों एक बार आप क्या करेंगे, इस काव्य को पाठ्यपुस्तक में पढ़ लेंगे ताकि जो भी कहीं कठिन शब्द है या तो उनको आप नोट कर लेंगे। और इस का जो स्वाध्याय है यानी उनके स्वाध्याय के जो प्रश्न है वे हम अपनी नोटबुक में लिखेंगे। नमस्ते, thank you.